Hi friends, welcome to my channel cook with Upasna. आज हम बनाएंगे चावल के आटे से बना इजी, tasty and healthy nasta, जो सुबह के भागम भाग दौड़ में हमें जल्दी होती है कि क्या बनाऊं जो 10 मिनट में रेडी हो जाए। तो चलिए कुछ बनाते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक कप चावल का आटा, जिसे राइस फ्लावर भी कहते हैं, नमक स्वाद अनुसार, एक बड़ी आलू, थोड़ी सी करी पत्ता, अदरक, एक हरी मिर्च, थोड़ी धनिया पत्ती, गाजर, शिमला मिर्च। अब एक बर्तन में पानी लेंगे, पानी में आलू को कद्दूकस कर लेंगे। मैं यहाँ पे कच्चा आलू ली हूँ और उबला आलू नहीं लेना है। हमने आलू को कद्दूकस कर लिया है। अब इसे हम दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। कद्दूकस किया हुआ आलू में अब चावल का आटा डालेंगे। अब इसमें सारी कटी हुई सब्जी डालेंगे, शिमला मिर्च, गाजर, धनिया पत्ती, करी पत्ता, अदरक, हरी मिर्ची। आप चाहें तो इसमें प्याज भी डाल सकते हैं। अब इसमें नमक स्वाद अनुसार डाल के मिक्स कर लेंगे। अब ये मिक्स हो गया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। हमें पानी डाल के थिक बैटर रेडी करना है। अब थोड़ी सी और पानी डालेंगे। अब इसे मिक्स कर लेंगे। बैटर रेडी हो गया। अब एक कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें दो चम्मच तेल डालेंगे। अब इसमें थोड़ी सी जीरा डालेंगे। जीरा चिटक गया है। अब इसमें हमने जो बैटर रेडी किया था उसे डाल देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें ये तब तक चलाना है जब तक ये बैटर ठीक ना हो जाए। अब आप देख सकते हैं कि ये बैटर गाढ़ा हो गया है। अब लोई की तरह अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब ये चावल के आटा का डो ठंडा हो गया है। अब इसे हम हाथों से मसल लेंगे। हमें इतना मसलना है कि ये सॉफ्ट डो रेडी हो जाए कि बेलने में आसानी हो। अब एक बड़ी साइज़ की लोई लेंगे, इसे बेल लेंगे। इसे हल्के हाथों से ही बेलें क्योंकि चावल के आटों में बहुत ज़्यादा चिपचिपापन होता है, वो पूरी बेलन में चिपक जाएगी। मैंने इसे बेल के रेडी कर लिया है। अब इसे हम कट कर लेंगे। मैंने यहाँ इसे बहुत पतला नहीं बेला है। आप चाहें तो अपनी पसंद की कोई भी शेप में काट सकते हैं।
अब एक पैन गरम करके उसमें हम तीन चम्मच तेल डालेंगे और उसमें सारे को हम सेलो फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। डीप फ्राई में भी बहुत tasty लगती है खाने में। जब आप इसे सेलो फ्राई करें तो गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें। अब इसी तरह हम इसे सेक लेंगे। अब इसे हम पलट लेंगे। आप इसे सुबह के नाश्ते में भी बना सकते हैं। ये बहुत ही कम टाइम में बन के रेडी हो जाती है। अब ये सीख गया है। अब आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। आप चाहें इसे चटनी के साथ, अचार के साथ या चाय के साथ किसी के साथ भी खाएं, ये बहुत tasty लगती है खाने में। अब इसे हम सर्व कर लेंगे। मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ कि ऊपर से ये क्रिस्पी और अंदर से कितनी सॉफ्ट है। दोस्तों, अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको ये recipe कैसी लगी। फिर मिलते हैं अगली recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।